तो जैसे कि आपको पता है Realme 3 Pro आपका launch नो जा रहा है इंडिया के अंदर 22 अपरेल को लेकिन आपके बहुत सवाल निकल करा रहे हैं फोन को लेकर तो आगे जाए वीडियो के एंड तक देखते रहे ना क्योंकि आपके सारे question का answer देने की कोशिश करूँगा इसकल request बसे हाँ पर रहे के छोटी से like जरु कर देने असल में न भूले आपका like करने इस वीडियो बनाने की महने सफल हो जाएगी तो खेर हमने मुद्दे पर निकल कर रहता है तो आपका screen को लेकर सवाल है तो बता दूँ 6.3 जिसकी यहाँ पर ख़बर निकल कर आई है LCD पैनल की यहने आपका सवाल है एमिलेट देखने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा तो बता दूँ आपको simple LCD पैनल ही देखने को मिलेगा यहाँ पर बाकि अगर आपके सवाल है in display fingerprint sensor देखने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा क्योंकि आपको OPPO K1 में 17,000 में देखने को मिला था तो आप सोचले realme 14,000 में देही सकता है लेग ची आपको बता दो physical fingerprint sensor देखने को मिलता है realme 3 pro के अंदर जो अच्छी चीज है कि आपको budget के अंदर जो in display fingerprint sensors है वो आपको बेकार काम कर रहे हैं और आपको phone को बरबाद कर देते हैं यहाँ पर आपको अच्छी चीज है कि physical fingerprint sensor ही देखने को मिलता है बागी comments में आप बताना आप personally in display या फिजिकल वाला कौन से fingerprint sensor की तरफ जाना चाहोगे बागी हैं पर बात के लिए बैटरी की तो वैसे आपको ख़बर निकल कर रहे है 3960 mh की पर जहांते के आपको realme 3 वाली यानी 4233 mh की ही देखने को मिलेगी बागी fast charging तो आपकी confirm है almost देखने को मिलेगी बता है तो यह भी ज़र आपका fast charger Samsung की तरह box के अंदर ही देखने को मिलेगा पर आपके यह थोड़ी ची बुरी खबर यह हो सकती है कि आपको microwave भी आपर बता जा रहे है देखने को मिलेगा इन्हें को C type देखने को नहीं मिलेग बागी processor के लेकर आपकी सवाल है कैसा देखने को मिलता है snapdragon 710 तो बता दूँ आपके snapdragon 660 और 630 वाला ही case है तो कि snapdragon 645 आपका एक साल नया processor देखने को मिल जाता है लेकिन बात के लिज़ए snapdragon 710 आपके raw power में ज्यादा देखने को मिलता है कि आपका GPU, speed और आपका fabrication technology में न देखने को मिल जाता है पर आपर और नशनिया पर बात करी जाए तो दोने ही processor लगबख स्रीन देखने को मिलते हैं बाकी camera आपको बता दूँ primary sensor आपका 610 MP का बता जारा है देखने को मिलेगा OnePlus 60 वाले sensor यानि Suni MX 519 के साथ आपको बता जो कुछ चीज़े confirm हो चुकी है पहल आपकी 8GB RAM तो नहीं आपकी 6GB RAM देखने को मिलेगी क्योंकि आपका budget phone के अंदर practically 8GB RAM की जुरत ही नहीं होती है पर एक चीज़े है आपको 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 68GB RAM देखने को मिलेगा उसमें आपको UFS 2.1 Stories देखने को मिलेगी बाकी आपका हो सकता है कि आपको इसी वाले variant का नाम Avenger Edition रख दिया जाए कि आपका Realme 3 Pro का Avenger Edition भी निकल कर आना जैसे खबर आई थी पहले यहन अगर आप जाना चाहते था Avenger Edition का लेकर तो बता दूँ आपको उस variant के अंदर थोचा design के अंदर UI के अंदर और storage के अंदर आपको upgrade देखने को मिलेगा बाकि आपर selfie बताई जारी थ अगर आपको कोई सवाल रह जाता है तो आप नींचे पूश जाकते हो बाकि आपका request बस एक चोटी से like 0 कोड़ दना से मिना भूले आपका like करने से video बनाने की महना से वल हो जाएगी साथ ही जैसी कोई update निकल कर आते है आपको ख़बर मिल ही जाएगी इसके लब बाकि जाकर देखो like कर देना उत्षी मिल दबादो मिलता सुड़ो मिटिलन स्टे हपी स्टे बलाज देन बबाए